राजेश खन्ना और अमिता बच्चन दोनों ने एक से बढ़कर एक फिल्में बॉक्स ओफिस पर दी। राजेश खन्ना को तो बॉलिवूट का पहला सूपरिश्टार भी कहा जाता है। आज बले ही वे हमारे बीच नहीं हैं लेकिन उनकी यादे आज भी उनके चाहने वालो के दिलों में जिन्दा है। आज हम आपको राजेश खन्ना से जुड़ी एक ऐसी बात बताने जा रहे हैं जिससे आप भी अंजान होगे। बॉलिवूट के पहले सूपरिश्टार राजेश खन्ना जिने इंडियन सिनेमा के इतिहास में सबसे महान और सबसे सफल अभिनेत में से एक माना जाता है। वह बले ही हमारे बीच आज नहीं हैं लेकिन आज भी उनके फैंस उन्हें याद करते रहते हैं। वह अपने दौर के एक ऐसे अभिनेता थे जिनकी फिल्मों का इंतजार लोग बड़ी बेसबरी से किया करते थे। जब 1979 और 1971 के बीच मल्टी स्ट पारर फिल्में बन रही थी तो उस दोरान अकेले राजेश खरना अपने दम पर सिंगल लीड रोल वाली फिल्मों से बॉक्स आफिस पर हंगामा मचाए हुए थे। यही वज़े थी कि वे 1970 और 1980 के दसक में हिंदी सिनेमा में सबसे अधिक फीस पाने वाले अभिनेता यानि जब सदी के महनायक अमिता बच्चन ने बॉलिवूड में कदम रखा था तब राजेश खरना बॉलिवूड के सूपरिश्टार बन चुके थे। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो एक समय ऐसा भी आया जब अमिता बच्चन और राजेश खरना के बीच कॉल्ड वार शुरू हो गई थी। दोनों के बीच अक्सर नौक जोंक की खबरे आया करती थी। यहां तक की दोनों के बीच की जुबानी जंग सुर्खियों में रहा करती थी। इसी दोरान एक बार राजेश खरना ने अमिता बच्चन पर एक गंबीर आरोप लगाते हुए उनका जम क पर मजाक उड़ाया था। एक बार राजेश खरना ने अमिता बच्चन पर पैसे के लिए कुछ भी कर गुजरने का घंबीर आरोप लगाया था। साल 1981 में जब अमिता बच्चन ने अपने फिल्म लावारिस के एक गाने मेरे अंगने में तुम्हारा क्या काम है में साड़ पहनी थी तो राजेश खरना ने उनका मजाक उड़ाया था और एक बड़ी बात कह दी थी। मसूर पत्रकार यासिर उस्मान ने अपनी किताब कुछ तो लोग कहेंगे में इस किस्से का जिक्र किया है। इसी पर तंज मारते हुए राजेश खरना ने कहा था कि वे कभी पैसों के लिए अपनी गरीमा से समझोता नहीं करेंगे। देखिये जिस सुपरिष्टा ने अमिता बच्चन का मजाग बनाया था वही अमिता बच्चन आगे चल कर सदी के महनायक के रूप में जाने जाने लगे। आई हो फ्रेंड आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी बॉलिवूट के इसे प्रकार के मज़ेदार और मनुरंजक किस्य सुनने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। थांक्स फोर वाचिं इस वीडियो